Welcome back students, मेरा नाम है मोहम्मद कामरान और आप देख रहे हैं Kamran Digital Study. दोस्तों, आज हम लोग the proposal by Anton Chekhov को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और उसका सिंपल लैंग्वेज में मतलब समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Let's start. Anton Pavlovich Chekhov 1860 to 1904 was a famous playwright and short story writer from Russia. दोस्तों, एंटन पावलोविच चेखव की पैदाइश हुई थी 1860 में और उनकी मौत हुई 1904 में। वो रशिया के एक मशहूर प्ले राइट थे, मतलब ड्रामेटिस्ट थे। वो ड्रामा लिखते थे, नाटक लिखते थे और वो शॉर्ट स्टोरी के लेखक भी थे, मुसन्निफ भी थे। He is often considered as a pioneer of modernism in theatre और अक्सर ये माना जाता है कि थिएटर में मॉडर्न तौर तरीके, मॉडर्न अंदाज की उन्होंने शुरुआत की है। He was also one of the architects of modern short story और ये भी माना जाता है कि वो शॉर्ट स्टोरी में मॉडर्न अंदाज, मॉडर्न तौर तरीके लेकर के आए थे। His famous works include Uncle Vanya, Three Sisters, The Cherry Orchard. यानी कि अंकल वैन्या, थ्री सिस्टर्स और द चेरी ऑर्चर्ड ये एंटन पावलोविच चेखव के मशहूर काम हैं। The present play has been translated from Russian by Julius West. दोस्तों, हम लोग जो ये प्ले पढ़ने जा रहे हैं द प्रपोजल, ये प्ले असल में रशियन लैंग्वेज में लिखी गई है। इसको इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया है जूलियस वेस्ट ने। दोस्तों, प्ले को लाइन बाय लाइन पढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले वन एक्ट प्ले के बारे में जान लेते हैं। One act play gained currency as a dramatic form towards the end of the nineteenth century. दोस्तों, 19वीं सदी के आखिर में वन एक्ट प्ले को एक ड्रामेटिक फॉर्म के तौर पे अहमियत मिली है, शोहरत मिली है। The one act play is called so because the entire dramatic action is completed within a single act. One act play को वन एक्ट प्ले इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें तमाम ड्रामेटिक जो एक्शंस हैं वो एक ही एक्ट में कंप्लीट किए जाते हैं। The play is tightly constructed. दोस्तों, वन एक्ट प्ले की बनावट बहुत टाइट होती है। There is little scope of development of character और plot, rather the focus is on the dramatic situation. One act play में प्लॉट या फिर कैरेक्टर के डेवलपमेंट का स्कोप बहुत कम होता है, बल्कि इसमें ड्रामेटिक सिचुएशन पे फोकस किया जाता है।
An example of a renowned one act play is J M Synge's Riders to the Sea. दोस्तों, जे एम सिंज की राइडर्स टू द सी एक वन एक्ट प्ले की मशहूर मिसाल है। दोस्तों, इस प्ले में टोटल तीन कैरेक्टर्स हैं। पहला कैरेक्टर है स्टेपन स्टेपनोविच चुबुकोव। ये एक लैंड ओनर है, मतलब ये एक ज़मींदार है। इस प्ले का दूसरा कैरेक्टर है नतालिया स्टेपनोवा। ये चुबुकोव की बेटी है, इसकी उम्र है 25 साल। इस प्ले का तीसरा कैरेक्टर है इवान वैसिलेविच लोमोव। ये चुबुकोव का पड़ोसी है। ये देखने में लंबा चौड़ा और एक मजबूत इंसान है, लेकिन ये काफ़ी शक्की किस्म का ज़मींदार है। ये बात बात में शक करता है और ये काफ़ी नर्वस किस्म का इंसान है। इस प्ले का सेटिंग है चुबुकोव्स कंट्री हाउस, यानी चुबुकोव का देहाती घर। A drawing room in Chubukov's house. Chubukov के घर में एक ड्राइंग रूम में ये प्ले होता है। Lomov enters wearing a dress jacket and white gloves. Lomov dress jacket और सफ़ेद ग्लव्स पहने हुए अंदर आता है। दोस्तों, ड्रेस जैकेट का मतलब होगा कोट, यानी लोमोव कोट और सफ़ेद ग्लव्स पहन करके चुबुकोव के ड्राइंग रूम में आता है। Chubukov rises to meet him. Chubukov उससे मिलने के लिए खड़ा हो जाता है। Chubukov, my dear fellow, whom do I see. फिर चुबुकोव हैरान होकर के लोमोव से कहता है कि मेरे प्यारे साथी, ये मैं किसे देख रहा हूँ? इवान वेसिलेविच, इवान वेसिलेविच आज मेरे घर आया है। I am extremely glad, आज तो मैं बेहद खुश हूँ। Squeezes his hand. Chubukov Lomov का हाथ अपने हाथ में लेकर के उसे दबाता है। Now this is a surprise my darling, मेरे प्यारे ये तो मेरे लिए एक सरप्राइज है कि आज तुम मेरे घर आए हो। How are you. फिर चुबुकोव लोमोव से पूछता है कि तुम कैसे हो, तो लोमोव जवाब देता है thank you, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका धन्यवाद। And how may you be getting on. और लोमोव चुबुकोव से पूछता है कि आपका कैसा चल रहा है। फिर चुबुकोव कहता है we just get along somehow my angel to your prayers and so on. मेरे फरिश्ते, तुम्हारी दुआओं से हमारा किसी तरह से चल रहा है। सिट डाउन प्लीज़ do. फिर चुबुकोव लोमोव से कहता है कि प्लीज़ बैठ जाओ। Now you know you shouldn't forget all about your neighbours my darling. मेरे प्यारे, तुम्हें पता है कि तुम्हें अपने पड़ोसियों को नहीं भूलना चाहिए। My dear fellow, why are you so formal in your getup. फिर चुबुकोव लोमोव से पूछता है कि मेरे प्यारे साथी, तुमने इतना फॉर्मल ड्रेस क्यों पहना हुआ है?
Evening dress, gloves and so on. तुमने ये इवनिंग ड्रेस, हाथ में ग्लव्स और इस तरह की दूसरी चीज़ें क्यों पहन रखा है? Can you be going anywhere my treasure? फिर चुबुकोव लोमोव से पूछता है कि मेरे प्यारे, क्या तुम कहीं जा रहे हो? फिर लोमोव कहता है, no, I have come only to see you honoured Stepan Stepanovich. नहीं मोहतरम स्टेपन स्टेपनोविच, मैं तो सिर्फ आपसे मिलने आया हूँ। Chubukov, then why are you in evening dress my precious? तो फिर चुबुकोव उससे पूछता है कि मेरे प्यारे, तो फिर तुमने इवनिंग ड्रेस क्यों पहन रखा है? As if you are paying a New Year's Eve visit. तुम्हें देख के ऐसा लग रहा है जैसे तुम न्यू ईयर की पार्टी में जा रहे हो। Lomov, well you see it's like this. खैर देखिए बात कुछ ऐसी है। Takes his arm, I have come to you honoured Stepan Stepanovich to trouble you with a request. फिर लोमोव उसका हाथ पकड़ के कहता है, मोहतरम स्टेपन स्टेपनोविच, मैं आपके पास आया हूँ एक रिक्वेस्ट करके आपको परेशान करने के लिए। Not once or twice have I already had the privilege of applying to you for help and you have always, so to speak, एक या दो बार नहीं, यानी कई बार पहले भी मुझे आपसे मदद मांगने का मौका मिला है और कहा जाए तो आपने हमेशा मेरी मदद की है। I must ask your pardon, I am getting excited. फिर लोमोव कहता है, मुझे आपसे माफ़ी मांगनी चाहिए, मैं घबरा रहा हूँ। I shall drink some water honoured Stepan Stepanovich. मुझे थोड़ा पानी पीना चाहिए आदरणीय स्टेपन स्टेपनोविच। ड्रिंक्स, वो पानी पीता है। Chubukov aside, he has come to borrow money, shan't give him any. फिर चुबुकोव साइड में खड़ा होकर के कहता है, वो मुझसे पैसे मांगने के लिए आया है, मैं उसे बिल्कुल भी पैसे नहीं दूंगा। दोस्तों, एसाइड ड्रामे का एक टेक्निक है, जब कैरेक्टर को अपने मन की बात ऑडियंस से एक्सप्रेस करना होता है तो वो साइड में मुंह घुमा करके बोलता है। Aloud, what is it my beauty. फिर वो जोर से लोमोव से पूछता है, मेरे प्यारे बात क्या है, तुम कहना क्या चाहते हो? Lomov, you see honour Stepanich, I beg pardon, Stepan Honorich. फिर लोमोव घबराते हुए कहता है, देखिए मोहतरम स्टेपनिच, मैं माफ़ी चाहता हूँ, स्टेपन ऑनरिच। दोस्तों यहाँ पे लोमोव घबराहट की वजह से नाम भी ठीक से नहीं ले पा रहा है, स्टेपनिच, ऑनरिच, इसलिए वो चुबुकोव से माफ़ी मांगता है।
I mean I am awfully excited as you will please notice. मेरे कहने का मतलब है मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया हूँ, जैसा कि आप मेरी हरकतों से समझ पा रहे होंगे। In short you alone can help me though I don't deserve it of course. साफ साफ कहा जाए तो सिर्फ आप ही मेरी मदद कर सकते हैं, हालांकि मैं इस चीज़ का हकदार नहीं। And haven't any right to count on your assistance, और ना ही मुझे आपसे मदद मांगने का कोई अधिकार है। Chubukov, oh don't go round and round it darling, spit it out. Well, उसके बाद चुबुकोव कहता है, अरे मेरे प्यारे, तुम बात को गोल गोल मत घुमाओ, साफ साफ बोलो, ठीक है। Lomov, one moment, this very minute, थोड़ा सा रुकिए, मुझे एक मिनट दीजिए। The fact is I have come to ask the hand of your daughter Natalia Stepanovna in marriage. बात दरअसल ये है कि मैं आपकी बेटी नतालिया स्टेपनोवना से शादी करने के लिए आपसे उसका हाथ मांगने आया हूँ। दोस्तों, इस प्ले को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग चेक कर लीजिएगा। See you in the next video. जय हिंद, जय भारत।